तो अब बात कर लेते हैं पांचवें चक्र यानी विशुद्ध चक्र की। ये चक्र बॉडी में कहाँ होता है और इस चक्र का बैलेंस या इम्बैलेंस हमारी लाइफ में कितना असर डालता है, ये भी जान लेते हैं। बताएं पंडित जी।
विशुद्धि चक्र, ये कंठ जो वॉइस बॉक्स है, जहाँ से खाने की नली और श्वास की नली दोनों अलग होती हैं, वहाँ इसको विशुद्धि चक्र कहते हैं। ये पांचवां चक्र है जिसे कंठ चक्र भी कहा जाता है। ठीक है। अब यहाँ की राशियां जो, चूंकि हमारा Jyotish का कार्यक्रम है ना, तो इसको Jyotish से ही मैं रिलेट करूंगा। यहाँ पर राशियां मिथुन और कन्या होती हैं। कौन सी राशि होती है? मिथुन और कन्या। अब अपनी कुंडली में देख लीजिए, अगर आपकी कुंडली 3 नंबर और 6 नंबर में बुध बैठा हो तो पक्का है कि ये चक्र आपका अच्छा है। अगर 6 नंबर में बुध बैठा है तो आपका स्वर कोकिला की तरह होगा, आपको संगीत में रुचि होगी, आप पढ़ाई में अव्वल होंगे, आपका याददाश्त अच्छा होगा, आपकी मेमोरी पावर अच्छी होगी और आपके वाणी से सामने वाले लोग प्रभावित होंगे। लेकिन अगर कन्या राशि में शुक्र बैठा होगा तो आपकी आवाज़ फटी हुई होगी, आपके वाणी से कोई प्रभावित नहीं होगा, आपके अंदर नपुंसकता की बीमारी होगी, आप संतान प्राप्ति में असफल रहेंगे और आपको वैभव और जो संसार का सुख है वो नहीं प्राप्त होगा। तो ये सब बातें अपनी कुंडली को देख करके भी जाना जा सकता है। लेकिन विशुद्धि चक्र जब जागृत हो जाता है और जब कंठ पर ध्यान करके ओम बुंग बुधाय नमः इस मंत्र का जप साल दो साल किया जाता है तो विशुद्धि चक्र जागृत हो जाता है। और ऐसा व्यक्ति जब कुछ बोलता है तो उसके बात से दूसरे लोग अपने जीवन में आचरण शुरू कर देते हैं, क्योंकि ये चक्र गले में स्थित होता है। इस चक्र का रंग नीला होता है। इस चक्र का मुख्य उद्देश्य आत्मा से जुड़े रहना है। इसका विशुद्धि चक्र अगर संतुलित है तो व्यक्ति को अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रहता है। विशुद्धि चक्र जरूरत से ज़्यादा जागृत सक्रिय हो जाए तो ऐसा व्यक्ति जोर-जोर से बोलता है, दूसरों की बात कम सुनता है। विशुद्धि चक्र अगर असामान्य रूप से सक्रिय हो तो ऐसा व्यक्ति बहुत ही डर डर कर बात करता है। विशुद्धि चक्र असंतुलित हो तो गले में दर्द रहता है, कान में इन्फेक्शन हो जाता है। अगर ये शुक्र की स्थिति इस चक्र में हो जाए, माने कन्या राशि में, तो ऐसे आदमी को गले के कैंसर की भी शिकायत होती है, गले में कैंसर भी हो जाता है, खाने के, खाने की जो नली है उसमें भी कैंसर की संभावना हो जाती है। ऐसे लोगों को थायराइड हो जाता है और यहाँ छूने पर जो है जरा सा सूजन महसूस होती है, ये थायराइड का लक्षण है।
तो ये चक्र असंतुलित अगर होगा तो ये रोग होगा, दांत और मसूड़ों में तकलीफ बन जाती है। विशुद्धि चक्र को संतुलित रखने के लिए आदमी को संगीत सुनना चाहिए, कलात्मक गतिविधियों में रुचि दिखानी चाहिए और हो सके तो भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए अपने विशुद्धि चक्र पर मंत्रों का जप भी करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।